अब बात करने जा रहे हैं अपन लोग रिवेन्यू की, और रिवेन्यू का बड़ा सीधा सा आंसर है भाई। अब भैया देखो, एक भैया है हमारा शिव। अब शिव भैया बहुत बड़ा बिजनेसमैन है, बहुत ही स्मार्ट लड़का है, बड़ा ही एटीट्यूड में रहता है। अब बात सुनिएगा, शिव भैया का बहुत बड़ा कारोबार है। शिव भैया बेचते हैं लिपस्टिक, बहुत ही अच्छी लिपस्टिक्स बेचते हैं, और ये एक लिपस्टिक बेचते हैं हजार रुपए की, हजार रुपए की एक लिपस्टिक बेचते हैं, और ये हर दिन बेचते हैं कितनी लिपस्टिक, let's say सौ। भैया बहुत बड़ा बिजनेस है इनका, और ये बड़ी महंगी महंगी लिपस्टिक, मैक के लिपस्टिक बेच रहे हैं, ठीक है ना। और हजार लिपस्टिक एक दिन में बेच देते हैं, सॉरी हजार रुपए की एक लिपस्टिक है और सौ रुपए की बेच देते हैं। तो बताओ कितना पैसा कमाते हैं, कितना पैसा आता है शिव के पास? Let's see कितने बच्चे बताएंगे शिव के पास कितना पैसा आता है रोज का रोज। बहुत पैसा है शिव के पास। अभी शिव के पास कितना पैसा आ रहा है? सौ लिपस्टिक बेची, एक लिपस्टिक आती है हजार रुपए की, तो शिव के पास आ गए रोज के एक लाख रुपए। तो ये जो एक लाख रुपए आए, ये क्या हुए? क्या ये इनके प्रॉफिट हुआ? क्या ये इनका प्रॉफिट हुआ? नहीं भाई नहीं, ये क्या हुआ? ये हुआ टोटल रेवेन्यू। क्या आया कॉन्सेप्ट? Total revenue. तो टोटल रेवेन्यू का फॉर्मूला क्या होता है? अगर प्राइस को क्वांटिटी से मल्टीप्लाई कर देंगे तो टोटल रेवेन्यू आ जाएगा। अगर टोटल रेवेन्यू निकालना है तो प्राइस को क्वांटिटी से मल्टीप्लाई कर देंगे। और अगर मान लो मुझे इनका एवरेज रेवेन्यू निकालना है तो कैसे निकाल सकते हैं? Total revenue divided by divided by quantity. Average revenue निकालना है तो कैसे निकाल सकते हैं भाई? Total revenue divided by quantity. अब एक चीज बताओ, अगर इस फॉर्मूले में मैं ये लिख दूं, टीआर की जगह इसका फॉर्मूला लिख दूं, price into quantity upon quantity, तो यहां से क्वांटिटी और क्वांटिटी कैंसिल हो जाएगा, तो क्या एआर इक्वल टू प्राइस आ रहा है? तो क्या एवरेज रेवेन्यू को प्राइस बोला जा सकता है? हां भाई हां, एवरेज रेवेन्यू को प्राइस बोला जा सकता है। तो अगर क्वेश्चन में पूछ ले कि एवरेज रेवेन्यू को किस और नाम से जानते हैं, तो एवरेज रेवेन्यू को प्राइस के नाम से जाना जाएगा। 1550 बच्चे पढ़ रहे हैं, साढ़े सत्रह सौ बच्चे आए थे, 200 बच्चे सो चुके हैं। क्या बात समझ में आ गई सभी को?
समझ में आ गई? अब मार्जिनल रेवेन्यू कैसे निकालते हैं? मार्जिनल रेवेन्यू वैसे ही जैसे मार्जिनल कॉस्ट निकालते थे, मार्जिनल यूटिलिटी निकालते थे और मार्जिनल प्रोडक्ट निकालते थे। T R N minus T R N minus one, या तो ये फॉर्मूला लगा देना या तो change in T R divide by change in quantity formula लगा देना। इन दोनों फॉर्मूले से आपका एमआर आ जाएगा। एकदम बात समझ में आ गई सभी को? सबको आ गई कि नहीं? तो T R A R M R तुमने निकालना सीख लिया है।